सेंटर के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है जैसे कि फिजिक्स क्लास्ट्यूवल का चाप्टर बन गया है चाप्टर थीरी का नाम है विधु धारक इलेक्टरी करंड फार्स कोशन है धारा विधु किसे कहते हैं विधु धारक किसे कहते हैं दो ध्यांस चैनल में याट को सियह अतुमरेघ्वीया और जो धारिए जीरी करेंट सबस्कें होने धारक अब एक विधु नकांता जैसे कि western테 reckon के परवाह को बिधूत काते हैं उच विभाह से निमन बिभाह की ओर जाता है वाये उच बीभाह से निम्न बीभाह की अंतर है विवांतर तथा विधुत वाहक बॉल में क्या अंतर है प्रोटेंसियोस डिफ्रेंस और इल्यक्ट्रोमोटिफ फोर्स में अंतर निकालना है एक वायर हो गया बहु हमालेंगय्य ऑ कि ऑद भावाबाम ये अंतर होता है इसका बॉल की फिवाइब हो जायातAn बूल में कोकर κेम बिधूत वाहक बल जो होता है उसका भी और बिभाव के यह फल को बिधूत वाहक बल कहा जाता है यदि कोई परिपत बंध हो तो बिभाव के अंतर की विधूत वाहक बल कहते हैं दोनों की कहीं यतोथे विमा समान होती है याद रखना है विधूत वाहक बल की विमा भी समान होती है और एसे मातरक भी समान होता है दोने में अंतर क्या है तो विधूत वाहक बॉल में बीभाव का योगफल होता है और विभाव अंतर में बीभाव का अंतर होता है यहीं अंतर है अगला प्रश्ण है अगला प्रश्ण है ओम का नियम क्या है इसकी सीमाई लिखे बहुत इंपर्ण कोशन है नहीं से सुझ देखिए किसी चालक तार में किसी चालक तार में उत्पन विभांतर का मान परवाहित धारे के सामानुपाती होता है किसी चालक तार में उत्पन भीवांतर का जो मान होता है परवाहिद धारे का समानुपाती होता है यह दिप्रतिरोध नियत हो तो इसे ओम का नियम कोते है भी बराबर भीवांतर आई बराबर धारा भी समानुपाती आई तो यहां पर समानुपाती चीन हटाके बराबर गुझालर आई आई आल का है प्रतिरोध का इस्तिरांग मेर्लोंपे एक घ्लाय को हम एक Oम भी कर सकते हैं, Oम को इससे सूच करते हैं, R की जो बीमा होती है, परतिरोध की बीमा क्या होती है, OMS का नियम को सीमा क्या है ध्याने से दखिये, ओम का नियम तभी लागू होगा जब प्रतिरोध नियत होगा और प्रतिरोध तभी बदलता है जब तार गरम होता है और ऐसा कोई भी तार नहीं बना है जिसमें धारा परभाइत होने पर गरम ना हो अथा ओम का नियम नसी फेक है फलाप है से कलापना मात्र है ओम का नियम र कि अगला ने सीवेक परभाव किसे चालते हैं नीएंगे दो बरतन लेंगे एकमें बरफ रखेंगे और फुर्स टांबा कर वार लेकर दोनों मेद दूबा देंगे NFC जालते Hm इस तरह एक तापिये इग्वम बनेगा इस परभाव में दो बर्तन लिया जाता है एक में खोलता हुआ पानी दाता है और दूसरे में बरफ रखा जाता है दो तार लिया जाता है एक तार तामबे का तुथा दूसरा तार लोहे का होता है इसके दोनों छोरों को जोरा जाता है इसे ताप ये इगुम कहा जाता है दोनों छोरों को बरफ और खोलते पानी में रखने पर धारा तामबा से लोहा की ओर जाती है इसे सीवेक परवहा कहते है है तरह ताप में पर वय धार्वाइदा हो तो इस परवह को शिवेग परवहाब कहते हैं यह जूल का करते है याद रखना है जो शिवेग परवहाब होता है और जुल के नियम पर कारे करता है है यदी हमको बल्व जलाना हो तो बब्तन नेंगे बरफ रखेंगे और एक में खौलता हुए पइंड रखेंगे दोनों में बंड खुब घरम मील करके पलास समय देखा पुल जाने लिए अग प्रस्ण प्लटियर परभाव किसे चालते हैं प्लटियर परभाव किसे अंदिहान से दिखिए जिस बैटरी जुरा गया है इसके पहले वाले में बिजली नहीं परभायत किया गया था लेकिसे बिजली परभायत करेंगे तो क्या होगा होगा इसमें तामी और लोहे के तारों के दोनों छोरों को जोर कर तापी गुमरा जाता है दोनों छोरों को ठंडे पानी में रखा जाता है तो से धारा परवायत की जाती है एक छोर का पानी बरह पहुंजता है और दूसरे छोर का पानी खोलने लगता है इसे ही पेल्टियर परवाव को आता है यह सीवेक परवाव का उल्टा है याद रखना है सीवेक परवाव सीधा होता है और पेल्टियर परवाव इसका उल्टा बह्ते करता है इसमें एक सीधा तार लिए जता है इसके एक झोट गरम के जिता तो तुब सीचोट को बरह में डालर देता यह है गरम भाग से भाग से धारक अव फट्र जोता ठंड़ा भाग से धारका और सोसन अदा है इसे थौंशन पर भाव कहते हैं कि अगला प्रस्ट रहे हैं फामसन पर भाव किसे कहते हैं चित्र का उनुसार जित्र चित्र है उपकरण सजाएंगे एक एक रोट लेंगे रोट को कि एक छोड को गरम करेंगे और दूसरे च्छोड को बरफ में डाल देंगे तो क्या होगा ध्यान से दखिए इसमें इसमें प्रतिरोध का नियम बताएं तो प्रतिरोध दो परकार का होता है यह हमेशा धारा का विरोध करता है यह ऐसा उपकरता है प्रतिरोध आईसा कारक है जो धारा को रोकता है धारा का विरोध करता है इसे प्रतिरोध कहते हैं प्रतिरोध दो तरह का होता है बाहरी प्रतिरोध external resistance और भेतरिया आंत्री प्रतिरोज internal resistance पहला परते हैं बाहरी प्रतिरोज किसे कहते हैं तो बाहरी प्रतिरोज को capital R से सुचत करते हैं किसी भी परिपत में बाहर से प्रतिरोज जोरा जाता है उसे बाहरी प्रतिरोज कहते हैं यानि बाहर से प्रतिरोज जोरेंगा है तो बाह कि अगला प्रस्टै अगला सेकेनमर है इंतरिक परत्रोध क्या इंटर्नल रेसिस्टेंस फिसी भी तरी में अंधर क्यों प्रतिरोध होते हैं उसे प्रतिरोध करते हैं इसका मान देख सकते हैं कुल प्रतिरोध क्या हो जाएगा प्लस एसमॉल आर ओम के नियम का फर से फर्मूला होता है भी बड़ाबर आई यार तो भी के जगह पर एलिग देंगे और आर प्लस आर जो वोल्ट जो होता है जो भीवा बिवानतर जो होता है बिधुतिये वहाइग तर इसलिए लिख देंगे तो बराबर हो जागा आयि एंटो आर प्लस आर और दिक्तम धारा आर बराबर तो जाएगा रहाऊँ और इनुट्ल आर प्लस द्रून द्रूक। बराबर हो जागा निम्तों था बराबर हो जागा ए बराबर आई इन्टू केपिटल आर प्लस स्मोल आर प्रतिरोध का नियम क्या है तो प्रतिरोध का दो नियम है पहला नियम है प्रतिरोध का मान तार की लंबाई का समानुपाती होता है capital R को प्रतिरोध मानेंगे L को लामाई मानेंगे तो R सवाय प्रतिरोध का फॉस्ट लोग हो गया सेकन लोगा प्रतिरोध का माननु प्रस्ट का च्छाथ ख़ं़ का बराबर बिदकर्मानु पाथी होग्या सेकन लह हो गया दोर जो और सलते हैं तो पांस नींगे आर संवानीव पाती एल और सेकनें कैं आलीवित कर दोसonta स्थेयों के यहां पर और्रकमल जाएगा है कि difकर मार्ष लिए आर बराव बराव लाइंगे तो यहां परति रोद आजायागा रो आजाएगा कॉंस्टेंट आजाएगा और बराबर रो एल बटा ए तो रो का रो को स्प्रेस्टिक रेसिस्टेंस अनि विशिज पर्ति रोग बिशिज पर्तिरोध कहते हैं रो की काई आर गूने ए बटा एल मतलब और पर तिरोध का सिवातर हुझ जागा छेत्पल का के इसमें अगला कोश्चन है जो बहुत इम्पॉटन है यह कोश्चन इस वार एकजाम में आया था कोश्चन है कि रिचोफ का नियम क्या है तो था इसका उप्योग वीट एस्टोंड बिरिज में कैसे होता है दियां से दखिए कि रिचोफ नामक बैग्यानिक ने किसी बिं नियम को संधिपर्मे कहते हैं और दूसरा नियम को कुंड़ी कहते हैं याद रखना है में संधिपर्में से हम चलते हैं तो इस सब्सक्राइब बिंदू पर मिलने वाली कुल धाराओं का बिजवनतिय योग सुनने होता है यह से हम यहां पर धारा पहला नियम संदी परमें में क्या है तो किसी बिंदू पर मिलने वाली कुल धाराओं का बिजवनतिय योग सुनने होता है तो सामय देखेंगे आइवन आई-टू आइथि आई-फोर आई-फोर मिला है कहां मिला है लोग जाती है तब पहाला नहीं क्या स्रिद्ध करना है सब को जोरेंगे तक ततना है चीजीड बराबर जिरो पूसित करना है कि सी बिन्दियु पर आन्य वाल धार 10 होती ह्द जानेवल धर्या आपड़े जानते हैं तो i1 i2 i3 आर इसलिए पड़्य होजागा और i5 for 6 60 जार है इसलिए माइनस हो जागा तो माइनस हो जागा चितर से i1 के बरबर i4 है i2 के बरबर i5 है और और i3 के बड़ाबर i6 है तो यहाँ पर लिखेंगे आई बड़ाबर i1 प्लस i2 प्लस i3 प्लस i4 प्लस i5 प्लस i6 i1 का 1 रहेगा i2 का 2 रहेगा i3 का 3 रहेगा i4 जब आपन चीन पहले बदलेंगे जा रहे तीनों का चीन बदलेंगे मैनस मैनस हो जागा आई फोर के आई फ्लस i2 लिखेंगे और तीनों तीनों से कट जागा बड़ाबर जीरा गया इस तरह हम संधी परमे को सिद्ध कर दी है सेकेंड लाव है कुंडली पर में किसे कते हैं लुप्स थ्यूरम किसी बंद परिपत में खूल विदुत वाहक बल का मान सूने होता है तो यहां पर बंद परिपत हो गया R1, R2, R3 और धारा हो गया I1, I2, I3 चित्र में A21 बंद परिपत है जिसमें तीन धारा आए जिसमें तीन धारा आए I1, I2, I3 चित्था तीन परतिरो आरवन, R2, R3 दिये गया है हमको सिद्ध क्या करना है तो E1 और E2 और E3 के जो मान होगा जीरो होगा तो देखिए नियम देखिए ओम के नियम से होता है तो E1 बराबर I1, R1, E2 बराबर I2, R2, E3 बराबर I3, R3 चित्र से मान भरेंगे एक जाब पर लिखेंगे हम E1 प्लस E2 बराबर E3 तो E1 और E2 दोनों प्लस प्लस जा रही है और E3 मानस होगा तो मान भरेंगे E1 प्लस E2 प्लस E3 और E1, E2 को हटाए करके तो देंगे मानस कर देंगे कट गया जिरो आ गया किर्चोप का नियम को प्योग क्या है तो जीसे तरह कुंडली है इस तरह कुंडली में के नियम को प्योग होता है आगे देखेंगे चित्र में एक चकोर खुंडली दिखाए गई है इसमें धारा करमसा आई वन आई टू आई थी आई फॉर तो था परतिरोद पी क्यू आरेस है किर्चोफ के नियम से सर्कीट एबी डी में आई वन पी माइनस आई थी आड़ बराबर जीरो हो जाएगा तो यह माइनस फिर जाएगा तो हो जाएगा पी बीत अमधृ प्रतिरोद ग्याद हो तो हम चवथा प्रति रोज आजानी से ग्याद कर सकते हैं अगला प्रस्ण है प्रतिरोध नियम पर अधारित प्रस्ण है प्रतिरोध नियम पर अधारित प्रस्ण क्या है द्यास दखिए इस नियम यह नियम ताप और प्रतिरोज के बीच समान रखता है इसको हम अलफा सुचित करते हैं प्रतिरोध अलफा बराब प्रतिरोज में पर सिंस्य Cते रिवां प्रतिरोव है तरह या मैं अधिम परतिरोद का सयोजन कि किस तरह होता है यह हम आगे पर आगे पर रहा है हम संधारित को लेकर पड़ेंगे लेकिन इसमें हम समांतर करम और सुरणी करम पड़ेंगे लेकिन इसमें प्रतिरोज के बढ़ेंगे तो सुषब सामा किरम मие दोसरा स्व्राइंधल कर बीकर प्रतिरोद क्या होता है अगर आनेक प्रतिरोद एक प्रहुज प्लस ब्लस ब्लस भी तो फिक अमान प्रतिरोज को अलग अलग रेखा में जो रा जाए तो उसे सामनांतर करम सेयोजन कहा जता है इस चीत्र में देखा दिया गया है आई टू आई थी तिन धारा है आड़ आट टू आट तीन प्रतिरोध है और इसने वीभाव भी भीवर्ट से वीभाव है तो वी बराबर हो जाएगा आई यार वी बराबर आई आई आट तो आड़ गुन याहां पर देखिए है अमानवाण पूट करेंगे आई बराबर आई वन प्लस एटू प्लस आए तरी तो आई का मान भरेंगे आए बड़ाबर आबर आबर आखनार कुन कर दो घ्रकोन कर जाएं भी सेवी कर जाएगा तो यही क्या है यहिए यही सामनांतर करम में है यह य सब्सक्राइब करते हैं यह ऐसा उपकरण है जो दो बिंदुव के बीच बीभाव को मापता है बोल्ट को मापता है लेकिन उसका पठन सही नहीं आता है सब्सक्राइब करते हैं यह है बीभाव के सब्सक्राइब करते हैं इसका इसका बठन से अता है सिद्धानिका है अच यह का मान कारेके समानुपाती होता है यहीं क्या है विभावा विभामापी का सुधांदत यह बराबर विदुत वहक बॉल जहां यह बराबर विदुत वहक बॉल बराबर तार के लिए और यह समयनुपाती यह बराबर के लोगा दके एक कॉंस्ट हो गया आगे देखते हैं हाँ दो टारो के लिए यह बराबर के लबान समीकरम फॉस्ट हो जाएगा यह बराबर के लड़ा करेंगे तो हम भाग करेंगे तो यह बटा यूटू प्रभावर एलवन बटा एलटू कैसे के कड़ जाएगा जहां इवन वाट है यह द्टू वोल्ट है 11.10 यह है तो हम इसका मान निकाल सकते हैं अधर कि निकला हुआ है यहां पर यहां पर सेल यहां पर गैल्वान मीटर है और दूसरा नुमेकल देता हम इस नौमेकल को भी बना सकते हैं जखें सामें इसम बारबर टूबी यहां पर आएलवण और टू कमांद दिया हुआ है तो हम इंवं मतों निकलन सब्सक्राइब यहां तो इसमें एक लंबा तार भी होता है जिसके लंबाई एक मीटर से थोरी काम होती है जो दो सेलो ए Two को गल वेनो मीटर के साथ स्रेनी करम में जोर जाता है संतूलन बींदू पराप्स करने के लिए जॉकि को तार पर घुमाया जाता है जब तार का वीभा ताथ शेल का वीभा बराबर होता है तो गल वेनो मीटर की सुई में बिच्षेप नहीं होता इस बिंदू को 0 point मतलब सुन्यावा बिंदू कहा जाता है L1 तथा L2 का मान स्केल से मापा जाता है तथा अग्याती विभाव का मान निकाला जाता है देखिए विभाव मापी का कारे क्या है इसका तीन परमुक कारे है जो विभाव मापी है विभाव मापी का तीन परमुक का पहला करें क्या है दों सेलों के बिचुत वाहक बाल के तुनला करता है इसके लिए दोनों सेल्स का भी वह अग्यात होता है पहले सेल का संतूरन बींदू एल वन तथा दूसरे चैल का संथलें निकाल ले जाता है तो दोबारे इवन तता इट्व का कि तूनला कियाती है सिधांत चैसे था एक किन वारबन के लोग एट्वन कर लांद दिया हूए अध्यवकत थे दोसरा है कि किसी ये ल का आंतरिक किसी को किन राट प्रतिरों निकलना इसके लिए चालिए हमें देखेंगो आपते हम ये बराबर और आला ये इन तो आर को सब्सक्राइब फैप आर फ्लिस मेरं मला आंतरिक कि प्रतिरों और बाहरी प्रतिरोज तो यह बता आई रहा है तो अधारा और प्रतिरोज का मान मालूम रहता है आंतरिक प्रतिरोज का मान निकल जटा इसके लिए ग्यात और अग्यात शेल को बारी बारी से जोर कर तार की लंबाई का संतूलन बिंदू निकला जाता है तथा गन्ना से अग्यात बिदू बाहक बल निकला जाता है सबसे पहले आप मेरे वीडियो को रुका लो रुका कोपी में नोट कर लो उसको समझ के पूड़ो आपको समझ में शिरूर रहेगा आपको सफलता आवस्य मिलेगी अगला प्रशन है जूल का नियम क्या है जूल नामक बेगानी के ने बिधु धारा ताप प्रतिरोध और समय के बिच समझ निकला इसे ही जूल का नियम कहते है जूल का तीन नियम है पहला नियम क्या है तो ताप का मान धारा के वर्ड का समानुपाती होता है अगर हो प्रतिष्ट नीयब सेकर सेक्ट्र लोग क्या है क्वान 100 का मांन प्रतिरोध समानुपाती निया हो एक समानुपाति आर कब जब आई टी कॉंस्टेंट हो तिसरा है तिसरा नियम क्या है ताप का मान समय के समानुपाति होता है यदि धारा और प्रतिरोध नियत हो एक समानुपाति टी जहां आई और आर क्या है कॉंस्टेंट है स्थिरांगे ग्यांसे भी हासकता है तो फर्मूला बराना ये स्थिरांग है काय से भी आसे में इदर। तो एच बड़ाबर चीन लाएंगे ते आप अपर आजाएगा एक जूल बड़ाबर होता है जाद समने 2 कैलोरी कि अगला प्रस्ट नहीं विधूतिय सक्ति क्या है तो विधूतिय कारे के करने के दर को विधूतिय सक्ति कहते हैं है इसके के काई किलोवाट् है जो एक 2000 वाट के बड़ाबर होती है एक होस्पावर है हब य machen лоता है साथ 46 वाट किकर समयकरन सक्ति का समयकरन द्यास दखिए ऑबर dating AMI स्रमाइबर से निकाल से हमति का लूरु क छॉबनें उसका बड़ता है व बड़े पर एक सेकरन कि निकलता है, तो यहां पर क्यों कमान भड़ते हैं आई टी तो इधर टी गुनाय में भाग में तो डॉल बैटी बराबर हो जागा भी बुने आई गुनाय टीवर्टी सची कड़ गया डॉल एक पी लिए अभी पावर का समीकरण है इस फर्मूला है पी बराब भी आई है तो पी बराबर है को पर ऱीर किया जाता है कि सबस्कें रहुत है हम सबस्क्राइस घ्रता है तो इसका साओँ एक बर नवर्ट डिग्री अवस्य होगा जहां सकती सुन्य हो जाएगा अगला प्रश्ण संट क्या है यह कोशन 19 के जामय था अब देखिए दहां से संट क्या है गलवेनो मिटर धारा को मापता है यह सुध सुध मापता है यदि अधिक मान की धारा परिपत में जाएगी तो कुंडली गलकर छोत्य गरस्त हो जाएगी अथा इसे गलने से बचाने के लिए तौम दर्वेनांग का प्रतिरोज समांतर करम में जुरा जाता है इसे संट कहते ह जब अधिक मान की धारा परिपत में जाएगी तो संट का तर गलकर परिपत को बंद करेगा संट से समाझे तीन परकार का सवाल आता है जो सामने दिया गया है टाइप वन टाइप टू टाइप टीर पर टाइप वन देखते हैं तो कि यहां पर चितरी स्तरह दिया रहेगा सब्सक्राइब टाइब टाइब टो पर सवाल बनेंगा तो किस तरह बनेगा इस बनेगा यह ब्राबर होता है आई जी गुने जी बटा आए मैनस आई जी जहां एस संट का प्रतिरोंद है आई जी कि दहरा है जी गलमेनअ मिटर का प्रतिरोंद है और आई कुल धारा है तिस्रह अग सी ताइबंगे से हम से संट ट्राइप का सभार बना सकते हैं यदि तीनों आपके यादो कहता है 假чески fatal drift velocity g a Rodrigo कि से कषिए हैं हम जानती है कि ईलेक्ट्रॉ नकीं प्रवाह को विजूत करते हैं एक नग्युद कुछ बेक्षवब्स से आधिक भीभव से क्यां मिवग जाता है इसे अप्वाहक चाल करते यो है यह अला आगे दखिए इसमें आ बरावर धारा एक बडर ऐक आवेस Amaran पड़िए की सब्स्क्राहिए दिरर मतला अपवाल यह करा हिल अन्यर्टीम नगेगों सोड़ाए एल इन यह तो यह पर आप इसको फ्लटेंंगис पूर देंगे तो यहां पर जागा निश्वार बनेंगे तो टी बटा एल बड़ाबर एन इए बटा आई तो अगला पॉइंट है धारा घौनातों क्या है तो धारा घौनातों को जे से सुच्छत करते हैं जे बड़ाव हो जागा फ्रमूला आई बटा ए तो आए का होता है को ताम का प्रभाव क्या है तो ध्यास तकी है जूला के निyim सेता पखने पर प्रतरोध का मान बढ़ता है ताथ में से अर बऺआव हो जाओ रो इन्टि एल बाइए यद्धे एल बराबर एक विमेटर हो तो असलेती हमान चाहिए इस तरह प्रतिरोद का मां बठने पर प्रतिरोद हक्ता का मान पदता है ने किसके कहते हैं प्रतिरोधों में अने को प्रतिरोध होता है उसके उपर टोपी लगी रह जाता है इसे रंगिन करते हैं से ही रंग्येल कोड़ प्रतिरोज कहते हैं जो करता हैं इसको jaro-9 कि बहसंद करते हैं उसके मान ко 0 मतलब काला एक मतलब भूरा दो मतलब लाल तीन मतलब नरांगी चार मतलब पीला पांच मतलब हारा होङिये अगरा को सने बिधुतिए यूर्जा क्या है तो ध्यान सुनिए किसी भी उर्जाय को कारे की रूप में मापजाता है हम जानते हैं कि कारे बड़ाबर बीभावगुने आदेश होता है दब्राबर भी क्यूंता होता है तो यहां पर लिखे का मान्वार आइस्क्वार आर्टी तो यहां पर ध्यांस दखिए को ब्रबाबर आइस्वाताइब किया हो जागा कि कीलो वाट आबर हो जाहा फिलोवाट घंटा अगला को सने बिद्धूतिय शबाव कैसे करते हैं करेकरने की तर्ठी को सक्टी करते हैं कारे करने की दर्ठी को सक्ती करते हैं इसको ही सद्रों ठिलीन e directorS उसे रहाइँ टूल में कई सिर्ण सो दिख थे वह याद रहा है से भ impact करने फरत दडबल बाब्र भी किल कमान फर डेंगे хотя कि टी भाल टी को पी लीदें गई यह में आगे पो देखेँ है और भीकिन Lamb-leohl भी आई लेकें अंत्र स्केंगे फ्री बार और हो जाएगा आई स्थरा फर्मूला प्न मुला प्रविए स्क्वार बटा आर्ट आज फिर मूला है पी बराबर भी आई कोष्च उठा ठीठा इचा का मन नाबाट टिकरी हो तो पी बराबर जुर डिकरी होगा यह जूर फिर पी और आई से गुना करेंगे तो जूरो ही होगा अगला फरमूला होगा डबल बाइटी बढब लिखेंगे और दी लिखेंगे अब बड़ावर एक चलो जी आगए देखो कि अच्छेस्टर प्रतिरोज को दो परकार्ड से जोर जाता है ठीक उची तरह से लोग को भी दो तरह से जोरा जाता है इसी सभी एक ही लाइन में जोरा जाए है तो इуют dope सलों का लेकिन यादि अलालन लेक्ट कि अब्ठो जो है तो स्वाइब होगय घर है है इसके लिए शूतर है यह बराबर ईवन पीलोस यज डू ए एड रे लेकिन वह विलों प्रॉकल के तो यहां सब्सक्राइब करते हैं जो अग्याद प्रतिरोध का मान निकालता है यहां दखिएगा मिटर से तू एक वैसा उपकरण है जो नहीं मालूम किये हुए प्रतिरोध का मान निकालता है इसमें तार की लंबाई एक मिटर और नि-सौ सीम होती है और तो इसका नाम मिटर से तू परा हैशा का सिधान दखिए कि चिधांथ है प्रतिरोध का मान तार कि लंबाई के समानु पाती होता है आर समनाच समानु पाती समानुपाति का चीन हट तो इस बराबर के एल टू समीकन से कर भाग करते हैं तो आर बटा एस बराबर हो जागा के लवन बटा के लटू कैसे के कट गया आर बटा एस बराबर हो जागा सब्सक्राइब निकालता है यह अग्याद प्रतिरोज का मान निकालता है इसमें दो प्रतिरोज सिरनिकरा में जूरे होते हैं जिसे से जूरा होता है वैसा लंबाई का चुनाव क्या जता है जस्तान तूरन बिंदू बनाता है समीकराण के दोबारा अग्यात प्रतिरोज का मान निकाला जता है है समिकरा नहां से दखिए आहां पर समिकरां दिया हुआ है कि इस तरह चाप्टर थीरी का पूरा थीवरी खतम हुआ जितना भी हम चाप्टर थीरी में थीवरी बताएं है यह लगवा यह लगवा साइंतिस मिनट के जो वीडियो है इसको पॉस्ट करकर के आप लोग पहले को पी में नोट कर लिजिए उसके बाद मेरा वीडियो देखकर समझ कर समझ है समझ माइगा आपको सफलता वश्य मिलेगी इसके आगे हम साप्टर फोर का वीडियो कर डालेंगे अधिक स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धैट्स एवल थैंको धन्यवाद